Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Apar Industries की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं जो कि हम लोग कवर करेंगे। तो गाइस यहाँ पे स्क्रीन पर देखिए तो स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स एक साथ शो कर रहे हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, राइट हैंड साइड पे स्टैंडअलोन और नंबर करोड़ में है। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम की बात करें तो इनकम है thirty seven hundred eighty six crore का, पिछले क्वार्टर में four thousand ninety nine crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में three thousand ninety seven crore का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यहाँ पे डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस कंपनी का है thirty five hundred twenty three crore का, पिछले क्वार्टर में thirty seven hundred thirty sorry thirty seven hundred seventy one crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में twenty nine hundred forty two crore का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री करोड़ का, पिछले क्वार्टर में two hundred sorry three hundred twenty eight crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में one hundred fifty five point six crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट कंपनी का इस बार निकल के आया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स one hundred ninety seven crore का, पिछले क्वार्टर में two hundred forty two point seven crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में one hundred twenty two point four crore का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस कंपनी का fifty one point five nine rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया है एवरेज, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम और प्रॉफिट दोनों में फॉल देखने को मिला है। अगर हम लोग स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है thirty five hundred twenty one crore का, पिछले क्वार्टर में thirty eight hundred twenty one crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में twenty eight hundred thirty three crore का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस thirty two hundred sixty two crore का, पिछले क्वार्टर में थर्टी फाइव हंड्रेड सेवन करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में ट्वेंटी सेवन हंड्रेड वन करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया है two hundred fifty eight point four crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फोर्टीन करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में one hundred thirty one point seven crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। जिसके बाद यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकल के आया है कंपनी का वन हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़ का, पिछले क्वार्टर में two hundred thirty four point eight crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में नाइन्टी एट करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है। ईपीएस fifty point five three rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट है एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम और प्रॉफिट दोनों में फॉल देखने को मिला है। अगर सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें, यहाँ पे company conductors, transformer and speciality oils, power and telecom cables और अदर्स, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि यहाँ पे एवरेज है। कंपनी ओवरऑल एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.